जय मां मातंगी। मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों, आप सभी के लिए महत्वपूर्ण सूचना है कि दरबार जो है 5 मार्च तक चलने वाला है। तो आप सब लोग 5 मार्च तक जो है तंत्रकाट कराने के लिए आ सकते हैं, गुरु दीक्षा लेने के लिए भी आ सकते हैं। और जो लोग अब तक पेशी पे नहीं आ सके हैं वो लोग 5 मार्च तक आ सकते हैं पेशी करने के लिए। याद रखिए, आप सभी को मैं सूचित करना चाहता हूँ, तंत्रकाट आप लोग कराते हैं और उसके बाद पेशी करना भूल जाते हैं। याद रखिए, तंत्रकाट से भी अति महत्वपूर्ण होता है पेशी। क्या कह रहा हूं मैं, अति महत्वपूर्ण पेशी होती है। तो पेशी को जो है आप लोग नज़रअंदाज ना करें। तंत्रकाट करने के बाद जो है आप लोगों को आराम मिल जाता है। आराम मिलने के बाद जो है आप लोग पेशी को नज़रअंदाज करने लगते हैं, लापरवाही बरतने लगते हैं। 2-3 महीने 4 महीने नहीं आते हैं। फिर जब आपके जीवन में परेशानियां बढ़ जाती है, जो तंत्र आपके पेट में शरीर में बैठा हुआ है, जब वो फिर से एक विशाल पेड़ की तरह आपके पूरे जीवन में आपके शरीर में प्रभाव डालने लगता है बढ़कर, तब आपको दरबार की याद आती है। और फिर क्या होता है, फिर आपको फिर से एक बार तंत्र काट कराना होता है। हमारा भी काम बढ़ जाता है, आपका भी काम बढ़ जाता है, आपका भी समय जो है बर्बाद होता है और हमारा भी समय बर्बाद होता है। तो इसीलिए जिन जिन लोगों ने आज तक तंत्र काट कराया है वे सब लोग पेशी अवश्य करिए। और आज तक जो कुल्लू के दरबार से लेकर भोपाल के दरबार से लेकर जितने लोग आज तक दरबार में आए हैं, आप सभी लोगों को पेशी अनिवार्य है। चाहे आपने भोपाल में भी तंत्र काट कराया हो, तब भी आप लोगों को 8 से 10 पेशी करना है। जो लोग अपना तंत्र काट कुल्लू में करा चुके हैं उनको भी पेशी करना है, क्योंकि याद रखिए तंत्र काट जब किया जाता है तो आपका जो तंत्र है उसको आधे से ज़्यादा काटा जाता है, लेकिन फिर पेशी में हर बार जब आप पेशी में आते हैं तो थोड़ा-थोड़ा करके तंत्र हटाया जाता है और आपके ऊपर जो तंत्र हो रहे हैं उस पे भी नज़र रखा जाता है और उसको भी हटाया जाता है। इसलिए पेशी आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जब आप तंत्र काट करते हैं, जो आप 7, 8, 10 पेशी जो करते हैं, उस दौरान जो है आपके ऊपर जितने भी विघ्न आ रहे होते हैं या जो भी तंत्र प्रयोग हो रहे होते हैं उससे आपका बचाव होता है। याद रखिए, तंत्र करने वाला जो व्यक्ति है उसको पता चल जाता है। जब आपका तंत्र काट होता है तो उसको पता चल जाता है कि इसने कहीं ना कहीं काट कराया है। कैसे पता चलता है? जैसे आकाश में एक पतंग उड़ रही है तो उड़ती हुई पतंग जब तक उसका धागा आपके हाथ में और पतंग आकाश में है तो आपके हाथ में एक भारीपन महसूस होता है, लेकिन जैसे ही पतंग टूट जाती है, कट जाती है, तो आपका हाथ हल्का हो जाता है। वैसे ही एक तांत्रिक जो आपके ऊपर क्रिया किया है उसको हमेशा पता होता है कि आप पे तंत्र एक्टिव है या कट चुका है।
तो आपके ऊपर तंत्र बार बार होने के चांस बहुत होते हैं। और ये जो एक समय होता है छः सात महीने का, इस समय में बहुत ज़्यादा आपके ऊपर तंत्र हो सकते हैं, इसलिए आपको पेशी पे हम आने के लिए इसलिए कहते हैं, क्योंकि जब आपकी पेशी होते रहती है तो तंत्र हो रहा है वो भी कटता रहता है और धीरे धीरे जो है अगला व्यक्ति आपके ऊपर तंत्र भी करना छोड़ देता है। इसलिए पेशी भी अनिवार्य है। आपके शरीर में जो बैठा हुआ तंत्र है उसे जड़ से समाप्त भी करना होता है और समाप्त करने के लिए पेशी बहुत जरूरी है।